मित्रों, भगवान हमेशा ही अपने सच्चे भक्त को दर्शन देने के लिए उनकी परीक्षा लेते हैं और जब ईश्वर की परीक्षा में भक्त सफल हो जाते हैं तो उन्हें भगवान धन दौलत से भर देते हैं। ऐसे ही एक बार देवी लक्ष्मी एक गरीब ब्राह्मण के घर बेटी बनकर पैदा हुई। अब ऐसा करने के पीछे उनकी क्या मंशा थी, आइए जानते हैं मिलकर आज की हमारी इस वीडियो में। और मित्रों, ऐसी सभी एक्सक्लूसिव वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल the divine tales के मेंबर जरूर बने। एक समय की बात है, रामपुर नाम के गाँव में एक ब्राह्मण रहता था। उसकी छह बेटियां थी और उसका परिवार बहुत गरीब था। परंतु उस ब्राह्मण में सबसे अच्छी बात ये थी कि वो माता लक्ष्मी का बहुत बड़ा भक्त था। वो हमेशा पूजा पाठ करता और वेदों पुराणों का अध्ययन करता रहता। हर दिन सुबह जाकर वो पीपल के वृक्ष पर जल भी अर्पण करता। फिर एक दिन जब वो जल अर्पण कर रहा था तभी वहाँ बाल रूप में देवी लक्ष्मी आ गई। माता ने एक छोटी बच्ची का रूप धारण किया था। पीपल के पेड़ से बाहर आने के बाद फिर वो उस ब्राह्मण से बोली कि पिताजी, मैं आपके साथ घर चलूंगी। अब मित्रों, उस ब्राह्मण की छह बेटियां पहले से थी, इसीलिए वो उस बच्ची को बिना कुछ बोले ही वापस चला गया। अगले दिन जब वो फिर से जल चढ़ाने आया तो वो बच्ची फिर वही थी। उसने फिर कहा, पिताजी मैं आपके साथ चलूं। वो फिर उससे बिना कुछ बोले ही चला गया। गरीब ब्राह्मण के साथ ऐसा हर रोज होने लगा, जिसके बाद उस ब्राह्मण को इस बात की चिंता सताने लगी और वो इसे चिंता के मारे दिन ब दिन बीमार पड़ने लगा। तभी एक दिन उसकी पत्नी ने पूछा, हे स्वामी, आपको क्या हुआ है? मैं आपको हर रोज अच्छा अच्छा खाना देती हूँ, फिर वो भोजन आपके शरीर पर क्यों नहीं लग रहा? मुझे ये बताइए कि आपको किस बात से परेशानी है। अपनी पत्नी की बातें सुनकर ब्राह्मण बोला, मैं हर रोज पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाने जाता हूँ, उसमें से एक बच्ची निकल कर आती है और मेरे से कहती है कि पिताजी मैं आपके साथ घर चलना चाहती हूँ। ब्राह्मण की बातें सुनकर उसकी पत्नी ने कहा, ओहो, तो इसमें परेशान होने की क्या बात है, हमारी छह बेटियां पहले से हैं, वो आएगी तो हमारी सात बेटियां हो जाएंगी। हर व्यक्ति अपना भाग्य लेकर आता है, वो बच्ची भी अपना भाग्य लेकर आएगी, तो कल आप उसे घर ले आइएगा। फिर अगले दिन ब्राह्मण उस पीपल के पेड़ पर फिर जल अर्पण करने गया, जहाँ वो बच्ची फिर निकल आई और घर जाने की बातें करने लगी। इस बार ब्राह्मण उसे अपने साथ घर ले आया। अब वो बच्ची जिस दिन से ब्राह्मण के घर आई तब से ब्राह्मण का भाग्य बदलने लगा। पहले उस ब्राह्मण को एक कटोरी ही आटा मिलता, लेकिन उस बच्ची के आने के बाद हर दिन ब्राह्मण को थैला भर के आटा मिलने लगा। फिर जब वो अपने घर लौटा तो ब्राह्मण ने अपनी पत्नी को आटा दिया और खाना बनाने के लिए कहा। ब्राह्मण की बीवी रसोई में गई और इस सबके लिए भोजन बनाना शुरू किया। अब वो भोजन बनाने ही लगी थी कि तभी वो माता लक्ष्मी रूपी बालिका आ गई और पंडितायन से कहने लगी, माँ आज मैं सबके लिए भोजन बनाऊं। पंडितायन ने उसकी बात सुनी और कहने लगी, बेटी तू अभी बहुत छोटी है, भोजन तू बनाएगी तो तेरा हाथ जल जाएगा, तू बाहर जा और अपनी बहनों के संग खेल, भोजन बनते ही मैं सबको बुला लूंगी। लेकिन वो बच्ची भोजन बनाने की जिद पर अड़ी रही। हार मानकर पंडितायन बोली, ठीक है तू बना ले, पर ध्यान से। अब जैसे ही उस बच्ची ने आटे को एक बर्तन में निकाला तो वो बढ़ गया, वो जो चीज छूती वो बढ़ जाती और इस तरह उस बच्ची ने कुछ ही समय में बहुत से पकवान बना दिए। भोजन बनने के बाद सभी ने भरपेट खाना खाया। भोजन इतना स्वादिष्ट था कि सब कुछ मिनटों में ही खत्म हो गया। अभी कुछ ही पल गुजरे थे कि अचानक से पंडिताइन का भाई घर आ गया। आते ही उसने ब्राह्मण की पत्नी से कहा, बहन मुझे बहुत तेज भूख लगी है, मुझे भोजन करवा दो। अपने भाई की बात सुनकर पंडिताइन परेशान हो गई क्योंकि घर में खाना खत्म हो चुका था। अब इस तरह अपनी माता को परेशान देख वो बच्ची बोली, माँ तू चिंता मत कर, मैं मामा के लिए भोजन लेकर आती हूँ, तू उनके साथ जाकर बैठ। अब वो बालिका फिर से रसोई घर में गई और अच्छे अच्छे पकवान बनाकर ले आई और फिर अपने मामा को खाना परोसा। खाना इतना अच्छा था कि पंडिताइन के भाई ने उस बच्ची की खूब प्रशंसा की। फिर वो अपने घर चला गया। धीरे धीरे दिन खत्म होता गया और शाम हो गई। उस बच्ची ने अपनी माता से कहा कि मैं इस कोठरी में सो जाऊंगी, तू बस यहाँ एक दिया जलाकर रख देना। बच्ची की बातें सुनकर पंडिताइन बोली, बेटी तू इतनी छोटी है, यहाँ अकेले कैसे सोएगी, तू ऐसा कर हमारे साथ भीतर चलकर सो। लक्ष्मी रूपी उस बच्ची ने कहा, नहीं माँ मैं यहीं सोऊंगी। और उसकी बातों पर ब्राह्मण की पत्नी ने उसे वहीं सोने को कह दिया। अब जब वो सब सो गए तो रात में वो बच्ची उठी तो उसने उस कोठरी को सोने चांदी और अनाजों से भर दिया। इसके बाद वो वापस अपने लोक जाने लगी। वो जैसे ही बाहर निकल रही थी वहाँ सो रहे ब्राह्मण की आंखें खुल गई। उस बच्ची को बाहर जाता देख ब्राह्मण की नींद टूट गई और उसने पूछा कि बेटी तू इस समय कहाँ जा रही है। इसके बाद माता लक्ष्मी अपने वास्तविक रूप में आ गई और उस ब्राह्मण से कहने लगी, मैं धन की देवी लक्ष्मी हूँ, मैं तेरी पूजा से बहुत प्रसन्न हुई, इसीलिए मैं तेरे घर की दरिद्रता दूर करने आई थी। अब मेरा कार्य पूर्ण हुआ और मैं अपने धाम बैकुंठ लौट रही हूँ। अपने सामने साक्षात माता लक्ष्मी को देख वो गरीब ब्राह्मण बहुत खुश हुआ। उसने माता को प्रणाम किया और धन्यवाद दिया कि आप मेरे घर आई। जिसके बाद देवी माँ वहाँ से चली गई। सुबह होते ही जब ब्राह्मण की पत्नी उठती है तो उसे अपने पूरे घर में धन और अनाज ही दिखाई देता है, लेकिन वो बच्ची उसे कहीं नजर नहीं आती। फिर वो अपने पति से पूछती है कि हमारी सबसे छोटी बेटी कहाँ गई, वो नजर नहीं आ रही। जिसके बाद ब्राह्मण अपनी पत्नी को सारी बात बताता है और कहता है कि वो माता लक्ष्मी का ही स्वरूप थी, अब उनका कार्य पूर्ण हो गया, इसीलिए अपने घर चली गई। तो मित्रों देखा आपने कि क्यों माता लक्ष्मी बनकर आई एक गरीब ब्राह्मण की बेटी। आज की ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे अपने मित्रों रिश्तेदारों के साथ भी जरूर साझा करें और ऐसी सभी धार्मिक और आध्यात्मिक कथाओं के लिए जुड़े रहें the divine tales परिवार के साथ। और हाँ, अब आप हमारी वीडियोस फेसबुक पर भी देख सकते हैं, जिसके लिए आपको लाइक करना होगा हमारा पेज the divine tales. तो मित्रों फिलहाल आज के लिए बस इतना ही, अब इजाजत दें, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।